हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आज लोकेशन चेंज कर दी है बिकॉज उस रूम में ना अ, मतलब नीतू को ठंडी लगती है, फ़ैन में चला नहीं पाता, मेरे को गर्मी लगने लगी है, पता नहीं कैसा अजीब सा मौसम हो गया। जल्दी से आ जाओ भाई, आज तो मैं बता कर आया हूँ। हाय सुयश चौधरी, सबसे पहले मेरा भाई आ जाता है हर जगह। Thank you thank you thank you. Hello hello hello, ढेर सारा प्यार सबको, ढेर सारा प्यार। अच्छा आप लोग वेट कर रहे थे, मेरे को पता है, सॉरी थोड़ा सा लेट हो गया। वो क्यों हो गया वो मैं आपको अभी बताऊंगा क्यों थोड़ा सा लेट हो गया। हाय हाय सबको, हाय सबको, हाय सबको, आने देते हैं पहले गाइस। आ जाओ आ जाओ आ जाओ सारे, आ जाओ सारे, आ जाओ। कितने हो गए अभी यार? अभी लोग मुझे इसमें दिखी नहीं, डेटा ही अप्रूव नहीं हुआ अभी तक। हो गया, अपडेट हो गया। आठ सौ लोग दिखा रहा है यहाँ पे। इन आठ सौ में से एक तो मेरे को पता है कौन है <laughs> नहीं बाकी के भी पता है यार, सारे अपने ही लोग हैं भाई। जय श्री राम सबको, मेरा सलाम। यार इसका कैमरे का आई थिंक लेंस थोड़ा ख़राब हो रहा है, वो क्लियर दिख रहा हूँ मैं? नहीं दिख रहा। आ, इसको साफ़ कर दूँ क्या एक बार? क्योंकि क्लियरिटी होनी चाहिए ना भाई, बातों में भी और पिक्चर में भी। थोड़ा सा हुआ कुछ <laughs> हाथ से साफ़ कर दिया मैंने भाई। नौ हज़ार लोग आ गए एकदम से, क्या करोगे भाई आप लोग इतने ज़्यादा? कैसे एहसान चुकाऊंगा मैं आप सबका? हाँ तो आने देते हैं, थोड़ा सा और आने देते हैं सबको यार। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हाय तैदू, हमारा तैदू आ गया है। तैदू से मिलवाऊँ एक बार आपको? ए इधर इधर <laughs> भाग गया <laughs> बहुत चुलबुला है भाई। ओके गाइस, तो शुरू करते हैं आज का सेशन हमारा। तो सबसे पहले भाई <clears throat> सबसे पहले थोड़ी सी बात करेंगे कि आज बोला गया कि मैंने एलिगेशन लगाया बारह लाख वाली बात पे और ये प्रूव करके दिखाओ। सबसे पहली बात तो ये सेम सेंटेंस जो था ना बारह लाख वाला, ये मुझे चिंटू ने बोला और बड़े प्राउड में बोला था। अरे भाई मैंने कल भी बोला आपको, है ना, मैंने ये नहीं बोला कि <laughs> कि मैं कहीं मैं किसी का अकाउंटेंट तो हूँ नहीं। मैंने तो बोला नहीं कि भाई मैं बिल साइन करता हूँ। मैंने कल क्या बोला कि चिंटू जो ने मुझे बड़े प्राउडली बताया कि तुम्हारे भाई ने चपत लगा दी बारह लाख की। मैं आज भी वही बोल रहा हूँ, ये तेरे वर्ड्स थे। तो इसका मतलब तू बहुत जो उड़ उड़ के बोलता था ना, तू अपने आप को बहुत तुर्रम खान दिखाता था कि भाई मैं मैं तो ऐसा कर देता हूँ वैसा कर देता हूँ, तो तूने झूठ बोला, तो खुद ही झूठा साबित हो रहा है। दूसरी बात, कैलकुलेशन कितनी ख़राब है इन लोगों की। कहते हैं कि अगर आपने मुझे बोला कि एजेंसी फ़ीस दस परसेंट बीस परसेंट होती है और बारह लाख थे, तो इसका मतलब तो वो डील करोड़ों की हुई होगी। अरे भाई फिर कहते हो कि मैं डिग्री मेरी मांगते हो, हाँ कहते हो कि मैं अपने यहाँ पे डिग्री पेस्ट करूँ। भाई कितने का बीस परसेंट बारह लाख होता है? साठ लाख का। समझ में आती है आपको? करोड़ों पे कैसे पहुँच गए तुम? मेरी एजुकेशन पे सवाल उठाते हो फिर यार, गलत बात, एक्सपोज हो जाओगे लोगों के सामने। दूसरी चीज़, ये जिस कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहे हैं ना, इस भाई ने मुझे शो ऑफ करके क्या बताया, इनके दो चैनल थे उस टाइम, मेरा एक ही चैनल था। ओके, मुझे बताते हैं कि भाई हमारे तो एक्चुअली वो शायद आई गेस थर्टी लाख का था, वो जो कोलैब था ना, तो मुझे बोला कि आपके तो एक ही चैनल पे आया। मैंने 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 बताया, मैंने कहा भाई मेरे एक चैनल पे वो आ गया। अच्छा तो भाई ने डबल शो ऑफ करा, भाई ने कहा तेरे एक पे आया, मेरे तो दो दो पे आया है। मैंने कहा अच्छा दो पर भी आने लगा, क्योंकि यूट्यूब तो एक को ही देता है। नहीं नहीं मेरे दो पर आया है और इसीलिए साठ लाख हो गए मेरे, उसी का बीस परसेंट बारह लाख बने वहाँ पे। तो फिर कुछ टाइम बाद भाई ने बताया मेरे को तो बारह भी देने नहीं पड़े। मुझे लगा शायद भाई तुमने बड़े इन्फ्लुएंसर हैं, कोई रिबेट मिल गया होगा, लेकिन पता चला क्यों नहीं देने पड़े, क्योंकि भाई शो ऑफ कर रहा था कि मैंने तो चपत लगा दी। अभी सुनो भाई, अभी एक एक रिकॉर्डिंग ये सुना रहा था ना, खैर उस टाइम उस कंपनी में जो काम करती है, जो मेरा पीओसी था और इसका भी पीओसी थी, मैं उसकी एक बार आपको कॉल सुनाता हूँ। ओके, आप थर्ड आई में थी ना पहले,
हम्म
याद करो आपने मेरा और मेरे एक फ्रेंड का एक कॉन्ट्रैक्ट कराया था, ओके, जिस यूट्यूब का, जिसमें आपकी एजेंसी फीस बनती थी, मैंने वो पे कर दी थी।
कौन सा? हम्म
फिर मैंने आपको कुछ टाइम बाद कॉल किया था कि शायद मेरे फ्रेंड ने आपको पे नहीं करी, आप प्लीज़ उनसे ले लेना, उनके पास आ गए हैं पैसे, क्योंकि मुझे उस टाइम कुछ डाउट था कि कुछ उल्टा सीधा हो रहा है, जब आपने बोला था मेरे फ्रेंड आपका फ़ोन नहीं उठा रहे हैं पैसे देने के टाइम पर।
किसकी बात कर रहे हो आप?
Mister and Mrs Chaudhary.
हम्म, विवेक?
हाँ हाँ, आपने मुझे कॉल किया था कि अब आपके फ्रेंड मेरा फ़ोन नहीं उठाते,
हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म।
और मैंने आपको बोला था कि हाँ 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 पेमेंट के लिए मैंने आपको बोला था कि मेरे को कुछ ऐसा पता चला है कि कुछ अच्छा नहीं हो रहा है, इसलिए आप अपना पेमेंट ले लेना, पेमेंट उनके पास है।
हाँ जब पेमेंट डायरेक्ट जाते थे। हाँ हाँ।
तो वो पेमेंट आपके पास आ गया था वापस, मतलब उन्होंने दे दिया था आपका?
वो नहीं पता मुझे यार, वो तो अकाउंट टीम बताएगी वहाँ की।
ओके, मतलब जितना था मैंने आपको तो बताया था ना कि हाँ कुछ कुछ गड़बड़ है और आप प्लीज़ अपना पेमेंट ले लेना।
हाँ हाँ आपसे बात हुई तो थी मेरी।
हाँ हाँ चलो, बस मुझे यही पूछना था।
आपको शायद अच्छा ठीक।
हाँ जी ठीक है, thank you.
Okay.
Okay guys, मैंने उस टाइम भी इंसानियत के नाते जब इसने मेरे को बोला ना कि इसने पेमेंट मार लिया, भाई मैंने उसको कॉल करा, मैंने कहा यार देखो मेरे को पता है, मैंने डायरेक्टली नहीं बताया, लेकिन मैंने ये बोला कि प्लीज़ आप अपना पेमेंट ले लेना क्योंकि क्रिएटर्स के पास पेमेंट आ गए हैं। ओके, मैंने उनको बोली थी ये बात। उसके बाद तेरा पेमेंट हुआ नहीं हुआ, I have no idea about it. और तूने कर दिया हो, मैं तो भाई मैं तो प्रे कर रहा हूँ तीनों कर दिया हो। और वैसे उसका बीस परसेंट अगर साठ लाख तूने मुझे अपना बताया ना कॉन्ट्रैक्ट, उसका बीस परसेंट एक लाख कुछ नहीं बैठता जो भी तू यहाँ दिखा रहा था। ओके, उसका बीस परसेंट फिर भी बारह ही बैठता है, और जो स्क्रीनशॉट यहाँ दिखा रहा था वो कुछ और था। दूसरी बात सुन, आज मेरे पास भी ना सेम एजेंसी से फ़ोन आया और तीन बार फ़ोन आए सुबह सुबह, और वो फ़ोन पे कहते हैं कि सर हमने कल आपका लाइव देखा, आप प्लीज़ उसमें से बस एक एक वर्ड हटा देना, और वो वर्ड मैं नहीं बोलना चाहता, वो वर्ड हटा देना उसमें से, क्योंकि शायद उनकी फैमिली में से किसी किसी ने देखा होगा तो उन्होंने बोला है कि ना ऐसे ठीक नहीं है। मैंने कहा ठीक है भाई मैं हटा दूंगा उसमें लाइव में से वर्ड, लेकिन किसी ने भी ये नहीं बोला कि आपने हमारे लिए कुछ जाके गलत बोला। ओके, दूसरी बात, अगर तेरी ये लैंग्वेज है ना कि वो एजेंसी वाला मेरे को जूते मारेगा, ओके, बुलाना मेरे को कहाँ बुलाएगा, और मैं भी देखूंगा जूते कौन मारेगा, समझा। और तीसरी बात ये सुन, मेरा जो वहाँ रिलेशनशिप था ना, तू कह रहा है ना कि ओनर है उसके ओनर, भाई उसका ओनर कौन था? वो मेरा फ्रेंड था पहले वहाँ पे, ठीक है। और वो जो फ्रेंड है जो आज इस दुनिया में नहीं है, और जो बहुत अच्छा इंसान था, बहुत अच्छा इंसान, समझा ना, मैं उसको जानता हूँ भाई। उसके बाद किसने टेक ओवर करा, जिस दिन से वो मेरा भाई वहाँ से गया ना, मेरा कॉन्टैक्ट ख़त्म हो गया उस एजेंसी से, आई समझ। जिस दिन से वो वहाँ से गया, मुझे नहीं पता उसकी जगह वहाँ पे कौन आया, वो मुझे जानता है, मैं भी उसको नहीं जानता जिसकी तू बोल रहा है कि वो तो कह रहे जानता नहीं, तू ही जानता होगा भाई, मेरा लेना देना नहीं है। आज वही एजेंसी फ़ोन करती है मेरे को महीने में 3 बार मेरी कॉस्टिंग पूछती है। और इसने बोला कि इस पर कोई भी ब्रांड्स नहीं होंगे, मेरा मेरा प्रोफाइल देख, ब्रांड्स है, मैं बैटिंग नहीं करता तेरी तरह। एक जो दीपिका अरोरा को प्रमोट करा था ना कि इसको पैसे दो, दिन में पैसे डबल कराती है, ट्रिपल कराती है, लोगों के पैसे चुरवा दिए थे उसके, जो फिर कमेंट आते थे दीपिका अरोरा नाम से, तो वो भी ब्लॉक करने लग गए थे। मैंने ना आज तक कभी बैटिंग, ट्रेडिंग, गेमिंग ये कभी प्रमोट नहीं करा। मैंने अपनी ऑडियंस के साथ कभी धोखा नहीं करा, मैंने इनको किसी ऐसी चीज़ की लत नहीं लगाई जो कि इमोरल चीज़ें हैं, ठीक है ना। तूने करा, और तू इनको ब्रांड बोलता है ना, तो ऐसे ब्रांड के ब्लैंक चेक के ऑफर आ चुके हैं मेरे पास। मतलब एक चीज़ सोच तू, तेरा चैनल जिस पे 50,000 व्यूज़ भी नहीं आ रहे ढंग के, तेरे को ब्रांड्स आ रहे हैं और मेरे चैनल पे ब्रांड्स नहीं आएंगे। अरे कितनी बेवकूफ़ी की बात कर रहा है बेटा। ब्रांड्स आते हैं, लेकिन मैं बहुत चूजी हूँ, मैं वो वो ब्रांड्स प्रमोट करूँगा जिनसे सच में मैं रिलेट करता हूँ। और मैंने ब्रांड्स भी बड़े अच्छे अच्छे प्रमोट करें, चाहे गार्नियर हो चाहे दूसरे हों, स्किन ब्रांड्स। तू अपनी एक बार प्रोफाइल झाँक के देख और एक भी अच्छा ब्रांड दिखा। ये कोलैब में कपड़े मंगाना, उनको प्रमोट कर देना, इनको ब्रांड्स बोलता है क्या? ये ब्रांड्स नहीं होते। ओके, दूसरी बात कर, और तू कहता है ना कि लिस्ट बना के बैठो, लिस्ट बना के इसलिए बैठो, तेरी तरह बेवकूफ़ नहीं हूँ। तू जो जो चीज़ें बोलता है ना, मुझे उनके आंसर देने होते हैं भाई, क्योंकि तू तो क्या बात कहीं शुरू करता है, कहीं और ले जाता है, फिर बात कुछ और होता है, पीछे से कोई और आता है पै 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 करता हुआ, और फिर दो बात मिक्स हो जाती है और बात कुछ और हो जाता है। अब सुन भाई, ओनर वाली बात मैंने बता दी, मैंने ब्रदर का नाम ले लिया, और जो मुझे फ्रॉड बोला गया, फ्रॉड फ्रॉड तो मैंने कहीं नहीं बोला, मैंने तो बोला कि जो जो तूने मुझे बोला मैंने वो सारी चीज़ें यहाँ पे बताई। तो मैंने फ्रॉड तुझे कब बोला भाई? ये तो इसका मतलब तू खुद को जान रहा है, तू खुद ही अपने अपने ऐसे नाम ले रहा है, मैंने तो तेरा नाम ये लिया ही नहीं। तीसरी बात भाई, लीगल एक्शन की बात कर रहा था कि वो लीगल एक्शन लेंगे। डिफेमिनेशन, ये वर्ड मैंने पहली बार सुना, डिफेमेशन तो सुना था, डिफेमिनेशन का एक केस लेने वाले हैं। किस चीज़ पे डिफेमिनेशन होगा, किस चीज़ पे? नीतू के लिए पेजेस बनवाए, उन पेजेस को प्रोवोक कर रहे हो, और प्रोवोक क्या कर रहे हैं पता है? उन बच्चों से जिनसे पेजेस बनवाए ना, एक्चुअली उनको डर लगा। जिस दिन मैंने लीगल एक्शन की बात करी, मेरे पास सारी स्क्रीनशॉट्स और चैट्स है जो कि मैं अभी नहीं डालूंगा, मैंने आपको पहले भी बताया। तो वो बच्चे डर के मारे इसको मैसेज कर रहे हैं, ये भाई मेरा उनको वहाँ और प्रोवोक कर रहा है। ये लिखता है, अरे मेरे समझ में नहीं आ रहा, तुम्हें डरने की कोई बात नहीं, वो दिन में 10 बार लाइव आएगा, बस की उसके कुछ नहीं है, बाप के पैसों पे ऐश करता था और फलाना ढिकाना, वो कुछ नहीं कर पाएगा। मतलब उनको कह रहा है कि नहीं तुम रुको मत, तुम करते जाओ ये सारी चीज़ें, वो कुछ नहीं कर पाएगा। अबे गलत संगत में खुद डाल रहा है, लोगों से गलत काम खुद कराता है, फिर बाद में कहता है पेड कमेंट मैं करा रहा हूँ। ये देखिए, ये पब्लिक दिख रही है, ये पेड है सारी। मतलब इस टाइम कौन बैठ के यहाँ पे उनको पे कर रहा है सबको, और कौन तेरे वाले पे बैठ के पे कर रहा था जब तेरे पे वो नेगेटिव कमेंट आते हैं। ये पब्लिक है भाई, तू इनको क्यों बेवकूफ़ समझता है? वैसे कल की टोन में और आज की टोन में बहुत फ़र्क दिखा मेरे को, और सही है ये टोन ठीक है तेरी सोशल मीडिया के लिए। वो जो घमंड वाली टोन दिखाता है ना, फलाना ढिकाना, वाइब करना, ये करना, वो अच्छी टोन नहीं है सोशल मीडिया में भी ना, कहीं पे भी नहीं। बहुत अच्छी टोन है ये तेरी।
इसी टोन में बात किया कर तो पब्लिक भाई समझेगी, पब्लिक सुनना उसको पसंद करती है, थोड़ा पॉजिटिव हो। दूसरों को नीचे दिखाना, दूसरों के बारे में गंदी गंदी बातें करना, तो पब्लिक भाई सब जानती है। तीसरी बात बोल रहा है कि मैंने शुरू नहीं किया। कौन शुरू कर रहा था भाई? कौन बोल रहा था? बाप का ज्ञान कौन दे रहा था वहाँ पे? और एक चीज़ और कह रहा है कि इसके घर वाले आए, उन्होंने मुझे चैट दिखाई कि ये इसके बारे में ऐसा बोलता था, मेरे इसके घर वाले यहाँ पे आए, उन्होंने ऐसा बोला वैसा बोला, छः सात बार इसने बोल दी यहाँ पे मेरे घर वालों ने क्या बोला। अभी कल तक तो ये कह रहा था कि इसके घर वाले आए, सीसीटीवी की रिकॉर्डिंग दिखा रहा था कि उसमें ऑडियो भी है, वो भी एक बार जालियो जरूर भाई, मैं देखना चाहूँगा उसको कि इसके घर वाले आए और हमारे इसके बारे में कोई बात ही नहीं हुई। तो फिर ये सारी बातें क्या मतलब सपने में आके बोला क्या कोई तेरे से? ये सारे अगर मेरे बारे में कोई बातें ही नहीं हो रही थी, मेरे घर वाले वहाँ पे आए, तो ये सारी बातें कहाँ से हो रही हैं कि नीतू तो हमसे ऐसे बोलती थी तेरे लिए, तू कुछ और बोलता था, ये कहाँ पे हो रही है भाई? कहीं तो हो रही होंगी। तीसरी बात भाई, मिस्टर उत्तराखंड, इसने मुझे क्रिकेट की बात बोली थी ना कि क्रिकेट खेला था उसमें आगे क्यों नहीं जा पाया, तो ये तो मैंने भी बोला था ना कि तू भी मिस्टर उत्तराखंड बना था, उसके आगे क्यों नहीं गया? तू मेरे को बोल रहा है कि मैं रणजी ट्रॉफी खेला, उसके आगे इंडिया क्यों नहीं खेला, तो तू भी तो नहीं खेला। मैंने तो नहीं बोला कि तू मिस्टर उत्तराखंड नहीं बना, मैं तो कह रहा हूँ मिस्टर उत्तराखंड बन रहा था तू, उसके बाद क्या हुआ? जर्नी रुक गई ना वहाँ पे। फिर अभी तूने इतना लेम बहाना मारा यहाँ पे कि हाँ मैं 2018 में मिस्टर उत्तराखंड बना, 2020 में मिस्टर इंडिया था। मिस्टर इंडिया 2018 में नहीं था, 2019 में नहीं था, सीधा 2020 में ही था, जिस, जिस साल तेरी शादी हो गई। बहाने लेम मारे यार, मतलब कैसे 2018 से 19 से कुछ नहीं हुआ, सीधा 20 में ही जाके करना था। गलत बात यार, गलत बात, लोगों को पागल नहीं समझना चाहिए। हाँ ओके, अच्छा लगा भाई। वैसे एक चीज़ और अच्छी लगी, नेहा दी सुनकर आज, चलो आज रिस्पेक्टफुली बात करी नेहा दी के लिए कि नेहा दी है वो। यार नेहा दी और जितने भी आर्टिस्ट हैं ना, चाहे तू भी हो, सब अच्छे हैं। और जो तू गानों की बात कर रहा था ना कि मैंने आज तक ज़िंदगी में एक ही गाना करा है, बेटा मेरा, मेरे, राहुल वैद्य के साथ सॉन्ग आया, नीतू का इंदर चाहल के साथ सॉन्ग आया, और सॉन्ग ना करने के हमारे बहुत सारे रीज़न हैं, बहुत सारे, जो मैं पहले व्लॉग्स में बता चुका हूँ अपने में। ऐसा नहीं कि सॉन्ग के ऑफ़र तुझे आते हैं तो सिर्फ तू ही दुनिया में कर रहा है भाई, तेरे से ज़्यादा ऑफ़र आते होंगे मेरे पे, तेरे से ज़्यादा। और इंडस्ट्री में जो तू कहता है ना इंडस्ट्री, इस वाले प्लेटफॉर्म पे जो जितना रेलेवेंट होता है ना उसको उतने ज़्यादा ऑफ़र आ रहे होते हैं। जिस टाइम पे जिसके ज़्यादा व्यूज़ आ रहे होते हैं ना उसको उतने ज़्यादा ऑफ़र आ रहे होते हैं गानों के। आई समझ? ऐसा ही होता है, सबको ऑफ़र आता है। तू इस, इस दुनिया से बाहर निकल, अपने कुएं की दुनिया से, कि सिर्फ तू ही है, सिर्फ तेरे पास ही ऑफ़र आ रहे हैं, तू ही गाने कर रहा है। गाने करके क्या कर रहा है भाई? क्या गाने करने के बाद तू अपने को हीरो बोल रहा है कि हाँ मैं तो हीरो हूँ वहाँ पे? मतलब खुद का एक गाना लगाओ, उसमें खुद ही हीरो बन जाओ और फिर तुम हीरो, खुद ही की पिक्चर, खुद ही के हीरो, खुद ही डायरेक्टर, खुद ही प्रोड्यूसर, सब कुछ खुद ही। और फिर उसके बाद तुम स्टाइल मार रहे हो। और गानों की बात क्या कर रहा है भाई कि इसने ऐसा करा वैसे करा। मैं भी बहुत सारी चीज़ें नहीं बोल रहा, मेरे को पता है कि गाने किससे गवा रहे थे, पैसे कितने लग रहे थे, उसको बताया कितना जा रहा था, तो ये चीज़ें अच्छी नहीं लगती। ओके, और दूसरी बात तू कह रहा है ना कि इसके घर वालों पे इसने कमेंट करा है और उनको कमेंट का असर पड़ता है। मेरे घर वालों को और कमेंट का ही असर पड़ रहा होता ना तो आज चीज़ें दूसरी होती बेटा।
आज मेरे घर वाले कमेंट ही तो नहीं देख रहे। और जो तू रिव्यू वाली बात कर रहा है कि हेल्ड फॉर रिव्यू मेरे चैनल पे नहीं है, तो तू मेरी लाइव एक बार ठीक से देख तो सही मैं क्या बोल रहा हूँ। मैंने लाइव में बोला कि जो लोग मेरे पे आरोप लगा रहे हैं कि मैं उनके चैनल पे हेट कमेंट डलवा रहा हूँ, तो बेटा हेट वो होती है कि अपने चैनल पे सारे के सारे कमेंट उन लोगों ने हेल्ड फॉर रिव्यू डाले हुए हैं। आप एक भी कमेंट करोगे ना वहाँ पे तो शो ही नहीं होगा। शो कैसे, आप आपको तो शो होगा, आपने कमेंट करा, किसी दूसरी आईडी से चेक करोगे तो शो ही नहीं होगा भाई। शो कौन से होंगे जो सिर्फ मेरे और नीतू के लिए नेगेटिव होंगे, और उनको शो भी करा जाएगा, उनको पिन भी करा जाएगा। वो होता है हेट फैलाना। आई समझ? एक बात बता, वैसे मेरे को एक चीज़ समझ नहीं आ रही कि मैं अगर लोगों को पेमेंट करता हूँ कमेंट करने का, तो लोग मुझे जस्टिफाई कैसे करते होंगे? क्योंकि अगर किसी ने पेमेंट किसी ने कमेंट करा किसी के आईडी पे और बहुत नेगेटिव कमेंट करा, ठीक है ना, सोच उस आईडी पे कमेंट तो शो हो ही नहीं रहे, क्योंकि <laughs> नेगेटिव कमेंट तो आते ही नहीं है वहाँ पे। वहाँ तो सिर्फ उनके लिए पॉजिटिव आएंगे और मेरे लिए नेगेटिव कमेंट शो होंगे। तो फिर उनको पेमेंट कैसे करता हूँ उन बेचारों को, मुझे तो कमेंट दिखते ही नहीं होंगे। वो कैसे जस्टिफाई करते होंगे हमने पेमेंट, सर हमने कमेंट कर दिया, हमें पे कर दो। भाई सच में यार मुझे ना बहुत बहुत हंसी आती है बातें सुन सुन के। मतलब कैसे ये लोग जो पेमेंट वहाँ पेमेंट के लिए बेचारे लाइन में लगे होंगे, इनको मैं कैसे करूँगा? क्या प्रूफ है इनके पास जब इनके कमेंट ही शो नहीं हो रहे? हेट कौन फैला रहा है कौन नहीं, सब दिख रहा है। आज अगर यही लोग तेरे फेवर में आ जाए ना तो तेरी वीके फैम, तेरे सपोर्टर, लेकिन तेरे फेवर में नहीं तो इनको पेड बोल रहा है जनता को। मतलब तू जनता को ही कुछ ना कुछ बोलता रहता है पूरे टाइम। कल तक तो चल मैं बुरा था, आज ये भी बुरे हो गए सब। कल को यही लोग जब वीडियो देखनी बंद कर देंगे ना तो फिर दिक्कत हो जाएगी, यही समझ। आज इन्हीं वीडियो के लिए तू डेली लाइव भी आ रहा है, क्योंकि तेरे को एक हाइप चाहिए था जो तेरे चैनल से चला गया था, उसके लिए डेली लाइव आएगा डेली, मेरे को पता है। मतलब कितनी कितनी चालाकी चलाई है अपने साथ कि चलो यार लखन के नाम पे थोड़ा सा राइड करना है अपने को, तो लाइव ही आते हैं, लाइव वाला गेम खेलते हैं। फिर अपने उसमें कमेंट भी पड़ता होगा या नहीं पड़ता? डिलीट तो करता है ना, क्योंकि मुझे तो भाई स्क्रीनशॉट्स आ रहे थे कि पंद्रह सौ कमेंट, तीन सौ रह गए, चार सौ रह गए। मैंने कहा यार तुम लोग मुझे बदनाम करा रहे हो, तुम जाके कमेंट कर देते हो वहाँ, फिर मुझे बोला जाता है कि ये पेड कमेंटर्स हैं। और इतने पैसे किस में है भाई? प्रॉपर्टी की बात मेरे से कर रहा था कि नीतू को नीतू को प्रॉपर्टी का लालच है। अगर नीतू को प्रॉपर्टी का लालच होता या नीतू ने, तूने कहा ना कि एक बैंड नहीं आया वहाँ से तो नीतू ने हल्ला मचा दिया। मेरी जान, हम ना लेने वालों में से नहीं है, हम देने वालों में से है। हम खुद लाते हैं अपने घर वालों के लिए कुछ भी सामान। हम इच्छा नहीं रखते कि वो हमारे लिए कुछ ले आए या उन्हीं चीज़ों से मैं खुश हूँ। वो out of love, out of respect कुछ ला रहे हैं, वो चीज़ अलग है, लेकिन ऐसा नहीं कि कुछ ला नहीं रहा तो हम लड़े। और अगर नीतू के मन में पैसों को या प्रॉपर्टी को लेके होता ना, तो आज हम सोशल मीडिया छोड़ के ना मैं अपने पापा वाले ऑफिस में बैठा होता, क्योंकि बहुत अच्छा काम है ना उनका, वहीं बैठे होते। हम क्यों ये पूरे दिन कैमरा उठा के घूम रहे होते? क्यों मैं आज रेंट के घर में जा रहा होता या क्यों कुछ और चीज़ कर रहा होता? थोड़ी तो दिमाग लगा। अगर पैसा ही मोटिव होता ना शादी का, तो ये सब क्यों चल रहा होता भाई? सोच, अगर पैसा मोटिव है तो क्या आज मैं थोड़ा भी अपने पापा के अगेंस्ट जा सकता था? मुझे तो पैसे चाहिए होते, मैं तो भाई दो साल तीन साल और जेल जाता। और प्रॉपर्टी नाम करानी, कौन सी प्रॉपर्टी मेरे नाम है बता? एक भी है?
अगर हो तो एक बार पूछ लूँ, तेरी तो बहुत बातें होती है ना। फिर तू कह देता है कि मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग डालूंगा सीसीटीवी की, मेरी कोई बात नहीं हुई, कुछ भी नहीं हुआ। तो भाई ये सारी चीज़ें गलत है। और तू कह रहा है हिंदुस्तान का कल्चर ऐसा है कि माँ बाप से अलग नहीं रहा जाता। तू कितनी बेकार बातें बोलता है, तेरे को पता है? तू एक रिसेसिव सोच को यहाँ बढ़ावा देता है और हिंदुस्तान के कल्चर के नाम पे। मैं तेरे को चल आज कल्चर की कुछ बातें बताता हूँ। पहली बात तो तू कहाँ रहता तू ये देख, तू अपना मुंबई रहना बहुत प्राउडली बता रहा है और फिर कह रहा है कि फैमिली से अलग नहीं होते। तू एक बात बता, कृष्ण भगवान कहाँ रहते थे? कृष्ण भगवान ने अपनी नगरी बनाई द्वारका में, है ना। उससे पहले जब कुरुक्षेत्र का वार चल रहा था तो वो इधर आसपास रहते थे। उनका जन्म कहाँ हुआ था? मथुरा। तो क्या वो हमेशा मथुरा रहे? क्या वो माँ यशोदा के पास रहे हमेशा? वो बाहर रहे? क्या वो इंडियन कल्चर फॉलो नहीं कर रहे थे? उनको भी तू यही बोलेगा कल को? ये कौन सा कल्चर है भाई? कौन सी किताब में तूने पढ़ा है कि इंडियन कल्चर ये होता है कि ज़िंदगी भर अपने माँ बाप के सीने पे तन के बैठे रहो? होता है क्या कहीं पे? अगर मैं इकलौता बेटा होता ना तो शायद कुछ भी हो जाए, मैं मैं वहीं होता, माँ बाप मेरे साथ होते। मेरे माँ बाप अकेले हैं क्या? अकेला छोड़ा हुआ है क्या उनको? तू तो अकेला है ना, तू अभी कल लाइव में कह रहा है मेरे पापा यहाँ पे अकेले थे। चल मेरे माँ बाप के पास आज दो बेटे हैं वहाँ पे, उनका ख्याल रख भी रहे। तू क्यों अकेला छोड़ता अपने पापा को भाई? इंडियन कल्चर मेरे मेरे को सिखा रहा है तू? कौन सी बातें करता है? थोड़ी बेतुकी बातें करता है तू यार। कौन सा कल्चर है? कुछ तूने ही अपना एक नई बुक लिख दी है इंडियन कल्चर के ऊपर, या तू रूल बना रहा है आजकल? गलत बात। कह रहा है उम्र कच्ची है, कोई समझाने वाला नहीं है। मतलब समझदारी उम्र से आती है क्या? मैंने ऐसे ऐसे पागल लोग देखे हैं जिनकी उम्र बहुत बड़ी है लेकिन एक भी बात ढंग की नहीं करते। तेरे को पता है जो दलाई लामा है उनको ये दर्जा कब मिल गया था? पैदा होते ही, शायद मेरे ख्याल से चार या पाँच साल की उम्र में। अगर उम्र देख के चीज़ें देखी जाती ना तो यार बहुत सारी चीज़ें ऐसी नहीं होती जैसी हमें दिख रही है। तू थोड़ा ना दुनिया में बाहर निकल। ये जो फ़ोन पूरे दिन लेके घूमता है ना और ये पागलों वाली हरकतें करता है, कुछ अच्छी अच्छी बुक्स पढ़, अच्छी बुक्स पढ़, बेशक उससे तो डिग्री नहीं मिलेगी लेकिन तेरे को विजडम मिलेगी, और उस विजडम की तेरे को बहुत सख्त ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा। ये ऊट पटांग बातें करनी बंद कर देगा, भैया ट्वेंटी फोर्थ का पेमेंट कर दो। <laughs> ए भाई यार तुम तुम भी फुल मज़े लेते हो भाई, तुम भी फुल मज़े लेते हो। ओके। और ये लोग बोलते हैं कि पर्सनल चीज़ें नहीं लेके आए। इनका पूरा लाइव उठा के देखना, मेरी फैमिली पे टॉन्ट, इसके लिए ये, उसके लिए वो, इतनी सारी तुम ऊट पटांग चीज़ें वहाँ बोलते हो। हाँ, उसके बाद कहते हो कि हम पर्सनल चीज़ें लेके नहीं आए। पर्सनल चीज़ें तो भी मैंने नहीं बोली एक भी, मैं भी बहुत सारी चीज़ें बोल सकता था। और इतनी बोलता हूँ भाई कि जितनी ना कल को मेरे को पछतावा ना हो, मेरे को ये ना लगे कि यार नहीं यार मेरे को नहीं करना चाहिए था ये, क्योंकि ना मेरे को खुद की भी जवाबदेही चाहिए, मेरे को खुद की भी नज़रों में नज़रें डाल के देखना। मैं तेरी तरह कभी नहीं बन सकता, क्योंकि तूने मुझे जो जो चीज़ें बोली होंगी ना, आज भी देख ले वो वो राज दफन है। लेकिन मैंने जो जो तेरे को कभी कभी बड़ा भाई समझ के बोला, तूने उसको ओवर बढ़ा चढ़ा के ऐसे दिखा दिया, अपने घर वालों को गाली देता है। अबे तू कुछ तो समझ के बोल, कुछ तो समझ के बोल, तू क्या क्या वर्ड्स बोल रहा है। तेरी दिक्कत है कि तू झूठ इतना ज़्यादा बोल देता है कि एक तो होती है कि यार दस परसेंट बात हुई ना उसका सौ परसेंट बना के बोलना, कि फिर लोग ना मतलब समझ ही जाते हैं कि अरे बंदा पागल हो चुका है, इसका दिमागी संतुलन हिला हुआ है बिल्कुल। थोड़ा तो ऐसा बोल जैसे बोल सकते हैं, थोड़ा तो भाई लिमिट की बातें करा कर वहाँ पे, बेवकूफ़ी वाली बातें क्यों करता है? फिर कहता है लोग मेरा मजाक बना रहे हैं, लोग मुझे चिंटू चोर लिख रहे हैं, लोग मुझे ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। भाई तू हरकतें ऐसी कर रहा है यार, तू कल को मुझे एक नाम दे रहा था पोपलू, आज पूरा कमेंट तेरा पोपलू नाम से तेरे लिए भरा पड़ा है यार। तू तू पब्लिक को अपनी तरफ नहीं कर पा रहा, क्यों? ये पब्लिक तो तेरी है ना जो तेरे व्लॉग पे ज़्यादा कमेंट कर रही है, वही तुझे नेगेटिव बोल रही है। क्यों बोल रही है पता है? तेरी हरकत ऐसी है यार, तू तू ठीक बात नहीं करता, तू इंसान को इंसान नहीं समझता, तू गंदी बातें करता है भाई हर किसी से, तू हर किसी को नीचा दिखाता है, तेरे में सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है भाई बहुत बड़ा, भाई गलत है। तू अपने आप को पढ़ा लिखा कहता है, किस बात की पढ़ाई लिखाई है तेरी? तू अपनी डिग्रियां छापने की यहाँ बातें कर रहा है, तेरी पढ़ाई लिखाई क्या काम है यार? तू किसी की इज्जत नहीं कर सकता, तू फटे में टांग अड़ाता है दूसरों के, किसी की फैमिली कंट्रोवर्सी में कूद कूद के गिरता है व्यूज़ के लिए। ये नीचाई है, नीचाई, ये पढ़ाई लिखाई नहीं है। तुझसे अच्छा मैं उस अनपढ़ इंसान को मानता हूँ जो दूसरों की रिस्पेक्ट करना जानता है। ऐसी पढ़ाई लिखाई किसी काम की नहीं अगर तू बहुत पढ़ा लिखा समझता है खुद को तो। आई समझ आ रही है? और भाई साहब और पढ़ते हैं इनकी कुछ बातें। हाँ, इसने दिखाया कि मैंने एडिटर वाली चैट दिखाई कि मैंने थंबनेल बनवाने के लिए भेजा, तो चैट में एडिटर वाला भी तो दिखाता, तू तो मेरी चैट दिखा रहा है यहाँ पे, तू एडिटर वाले भी तो दिखाता कि एडिटर ने एडिटर ने तूने मुझे दिखाया था कि उसने लिखा अच्छा है तो लखन सर है, मैंने तो वो बात बोली थी। तो क्या पागल वाली बातें करता है और कह रहा है कि हाँ उस टाइम पे इस पर एडिटर भी नहीं था। और वो तो एडिटर क्यों होगा जब उस टाइम मैं यूट्यूब पर था ही नहीं। मतलब एक बात सोच, आज मैं खेती नहीं कर रहा तो क्या मेरे घर पे ट्रैक्टर खड़ा होगा? भाई जब मैं खेती करूंगा मेरे घर पे ट्रैक्टर होगा। जब मैं यूट्यूब पे आज मेरे पास टीम है और तेरे से बड़ी टीम होगी, देख ले, आज एडिटर भी, आज सारी चीज़ें हैं मेरे पास। जिस टाइम नहीं थी उस टाइम मैं क्यों रखूंगा एडिटर, कि उस टाइम इस पर एडिटर नहीं था। कि बेतुकी बातें करता है तू यार, पागलों वाली, इमेच्योर, गधों वाली। फिर मत कहियो कि लोग मुझे गधा क्यों लिख रहे हैं, लोग मुझे पोपलो क्यों लिख रहे हैं, लोग मुझे चिंटू चोर क्यों लिख रहे हैं। तू बातें ऐसी करता है, मैच्योर बातें कर। अभी तू कह रहा था कि ये उम्र में कच्चा है, कोई समझाना, तू तो उम्र में बड़ा है तो कुछ तो समझदारी वाली बात कर ले, उम्र की लिहाज कर ले कम से कम अपनी। बड़ी उम्र पे भी रिस्पेक्ट नहीं मिल रही तेरे को। तू इधर कमेंट्स में आके देख यार, इधर देख, ये मुझे पता है तू लाइव देख रहा है, तू कमेंट्स में देखो, हो सकता है किसी फेक अकाउंट से देख रहा हो, एक चीज़ उल्टी सीधी लिख भी रहा हो, लेकिन तू एक बार देख यार, ये ये लोग देख, ये लोग कमाए जाते हैं भाई, ये लोग खरीदे नहीं जाते। सबसे पहली चीज़ ना, तेरी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आ जाएगा जिस दिन से तू उनको खरीदे हुए बोलना बंद कर देगा। तू इन लोगों के ना ईगो पर हीट करता है बार बार, तू इन लोगों को जो पेड़ बोलता है ना, पेड़ यार, ये तू उनको बिकाऊ बोल रहा है, मतलब पूरी जनता जो वीडियो देख रही है वो बिकाऊ है, उन पर कोई काम नहीं है। ये जनता पता कौन है? ये वो जनता है जो कुछ कुछ घर की औरतें होंगी जो अपने घर में काम करते करते साइड में व्लॉग चला के रख देती हैं, साइड में लाइव चला के रख देती हैं, ठीक है। जो ये कुछ लोग हैं जो ऑफिस से आते हुए व्लॉग देख रहे होंगे, ये कुछ वो लोग हैं जो पूरे दिन की थकान के बाद अब रात में ये लाइव देख रहे होंगे, और तू इनको पेड बोल देता है।
पेड कर, ये भिखारी है क्या? ये पैसे मांगते हैं क्या? तेरे से मांगते हैं क्या? चल तू ये बता मेरे को, तेरे से किसी ने पैसे मांगे आज तक तेरी वीडियो देखने के? जो तू इनको पेड कमेंटर्स बोलता है, कुछ भी बोलता है, या जो तेरे उस पर कमेंट आते हैं अच्छे, तू उनको पे करता है क्या? ये बेतुकी बातें क्यों करता है तू? लोगों को भी फालतू बोलता है। कल तक तो तू मेरे को बोला था, आज तो लोगों पे शुरू हो गया भाई। बहुत गलत चीज़ है, यही है तेरे डाउनफॉल का कारण, आई समझ? फिर मुझे बोलता है कि इसमें बुद्धि नहीं है और मेरी डिग्रियाँ मांगता है। अरे तमीज़ की बात कर यार। किसी का यार मैं स्टूडेंट हूँ भाई, बताइए छोटे छोटे स्टूडेंट हैं जो जो पढ़ रहे हैं, जो अपना शायद किसी चीज़ की तैयारी कर रहे होंगे, और उसके बाद पूरे दिन के स्ट्रेस के बाद रात में यूट्यूब खोल के बैठते हैं, तो इनको इतनी नेगेटिविटी देखने को मिल रही होगी। कोई इनको पेड कमेंटर बोल रहा है, कोई इनको कुछ बोल रहा है, कोई इनको कुछ बोल रहा है। क्यों बोल रहे हो भाई? अच्छा यही तुम्हारे लिए अच्छे कमेंट करते हैं तो बहुत बढ़िया भाई। हाँ, किसी और के फेवर में अगर ये तमीज़ की बात कर रहे हैं तो फिर तुमसे झिल नहीं रहा। गलत बात है यार, नहीं कहना चाहिए। लोगों की ईगो पे हिट कर रहा है तू, इसीलिए ना तू ये लोगों से वॉर बना लिया तूने अपना। और ऐसा कुछ नहीं है ज़्यादा होने से, तू जो कह रहा था ना कि मेरे पास ये भी है, वो भी है, वो भी है, वो भी, तू अपनी फैमिली दिखा रहा था ऐसे कैमरा रोटेट कर करके। भाई महाभारत की लड़ाई में ना तू ध्यान से देखियो, पांडव पाँच ही थे और जो कौरव थे ना सौ थे। किसकी जीत हुई? तो ज़्यादा होने से ये नहीं होता कि तुम ठीक हो। अगर तुम ज़्यादा हो तो इसका मतलब नहीं तुम ठीक हो। सच्चाई ना अकेली भी हो सकती है, याद रखियो। लेकिन आफ्टर ऑल देखना भाई, जिनके सामने आज तू जजमेंट यहाँ डाल रहा है, तू कह रहा है मेरे को लाइफ से फ़र्क नहीं पड़ता, लोगों के नज़रिए से फ़र्क नहीं पड़ता। अगर तेरे को लोगों के नज़रिए से फ़र्क नहीं पड़ता ना, तो लाइव नहीं आ रहा होता यहाँ पे। तू लाइव पता है क्यों आ रहा है? ताकि तू ऑडियो इसमें ऑडियंस में एक भ्रम फैला सके। वो तू फैला नहीं पा रहा, फिर तू चिढ़ रहा है, फिर तुझे हो रहा है कि यार ये लोग क्यों नहीं क्यों नहीं मेरे फेवर में आके बोल रहे। कभी कुछ बोलता, कभी अपनी लैंग्वेज देख यार, कैसी बात है। और तू कास्ट पे ले लेके आता है चीज़ें यार, मतलब इससे टुच्ची कोई चीज़ हो सकती है? हाँ, कास्टिज्म फैलाता है यहाँ पे तू आके। तो वहाँ स्टोरी में लिख रहा है अपनी एक एक कास्ट के ऊपर कुछ लिख रहा है तू ऐसे कमेंट। भाई मैं एक बात बताता हूँ, मेरे ना बहुत सारे दोस्त हैं जो सेम ही कास्ट के हैं, बहुत सारे मेरी टीम में भी हैं लोग, है ना, लेकिन तेरे जैसे ही नहीं है वो, तेरे जैसे नहीं है। कोई एक इंसान कुछ अलग अगर गलत काम कर रहा है ना, तो उसको मुझे नहीं लगता कि कभी कभी ना कभी पूरी कास्ट पे नहीं थोपना चाहिए भाई। हर जगह याद रखना, हर रिलीजन में, हर कास्ट में, हर सोसाइटी में, हर गली मोहल्ले में ख़राब लोग भी होते हैं, अच्छे लोग भी होते हैं। लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि उन लोगों की वजह से पूरी की पूरी उस सोसाइटी को बदनाम करा जाए, या पूरी की पूरी सोसाइटी का जवाबदेही नहीं है कोई एक लड़का क्या कर रहा है। सबकी अपनी अपनी अकल होती है। एक माँ के चार बच्चे होते हैं, चारों को सेम शिक्षा देती है, चारों को सेम ही संस्कार देती है, लेकिन चारों के पर्सनैलिटी अलग अलग होती है, चारों की। कभी देख लियो खुद। अभी तो इंडियन कल्चर की बात कर रहा था, रामायण देखी है ना, चार भाई हैं, चारों को सोच उनके पिता एक ही हैं, चारों को माँ की तरह जो पाला उन तीनों ने पाला, और उसके बाद देख चारों के नेचर में कितना डिफरेंस है। एक को बहुत क्रोध आता है, एक को नहीं आता, एक भाई प्रेमी है, एक बैलेंस करके चलते हैं। तो इससे क्या हो गया भाई? किसी एक का श्रेय क्या पूरे पे थोप दें क्या? कोई गलत नहीं सिखाता किसी को यार, खुद की अपनी अपनी माइंडसेट होती है। इन चीज़ों से बाहर निकल थोड़ा, और ऑडियंस को बुरा भला बोलना बंद कर अगर तू चाहता है कि ये भी तेरी रिस्पेक्ट करे। आ रही है समझ? और क्या क्या भाई ने बोला कि बीस मिलियन की प्रो, हाँ ये कहता है कि इसको तो कोई नहीं जानता, मेरे को कोई नहीं जानता।
ये पब्लिक कौन है? ये ये एलियन है? कहाँ से आए ये लोग? ये रोबोट है? कोई नहीं जानता तो तेरे को ही जानते हैं बस सब लोग। हाँ मतलब तेरे जो जो फॉलोअर्स हैं वो तो फॉलोअर्स हैं, बाकी किसी के कुछ है ही नहीं। कैसी सोच है यार। और तुझे कैसे पता मेरे को कोई जानता नहीं जानता? अच्छा तू खुद, तू मेरे को जानता है? तू तो जानता है ना, तो तो फिर ऐसा कैसे होगा कोई नहीं जानता? तू तो जानता है कम से कम। चल तू ये कह रहा है सारी चीज़ें फेक है, गधों वाली बातें मत कर, इंसानों वाली बातें किया कर आके। ओके, और क्या क्या बात बोला? हाँ, कि हमने जाके, इतनी बेवकूफ़ी वाली बात सुनना भाई, कि हमने जाके वहाँ पे केक कटाया, एक साल फ्रेंडशिप को होने वाला था। फिर मुझे जी मुझे दो दिन बाद बताया गया कि अरे ये तो तीन दिन बाद है। तो मैंने बोला नहीं नहीं, थाईलैंड जाने से पहले करना था, वरना हमारा थाईलैंड कंटेंट ख़राब हो जाता। थाईलैंड में केक नहीं मिलता? अगर कुछ चीज़ होती थाईलैंड में जाके पूरी होती तो थाईलैंड में केक नहीं मिलता कटने के लिए? अबे बेवकूफ़ी वाली बातें क्यों करते हो तुम लोग कि मैंने थाईलैंड जा रहा हूँ इसलिए तीन दिन पहले मैं केक कटवाऊंगा। गाइस अगर कोई थाईलैंड में बंदा है तो प्लीज़ मेरे को बताना वो लोग अपना बर्थडे कैसे मनाते हैं। क्या वो केक की फ़ोटो लेके काटते हैं? क्योंकि केक तो मेरे ख्याल से थाईलैंड में नहीं मिलता, according to some very enlightened souls. कितनी गधों वाली बातें करते हो तुम, अपना मजाक खुद बनवाते हो। मैं तो सिर्फ आके तुम्हारी बातें रिपीट करता हूँ, फिर तुम उसमें ऑफेंड हो जाते हो, और ये बहुत गलत बात है भाई, बहुत। तुम अपना मजाक खुद बनवा रहे हो, सच्ची बता रहा हूँ। तुम्हारी लाइफ में से इतने सारे मीम निकलते हैं, इतने सारे मीम निकलते हैं, क्योंकि तुम बातें ऐसी करते हो यार, और फिर जनता को ब्लेम कर देते हो, फिर इनको पेड़ बोल देते हो। गलत बात भाई। और क्या चीज़ बोली भाई ने? हाँ, एक ये बोला कि कंटेंट के लिए घर वालों से चैनल बनना ना बनना। मेरे घर के कितने चैनल बने तेरे को पता है? मैं मैं आज जिसको भी देखता हूँ मेरे को लगता है ना कि यार ये बंदा, मुझे इनको देख के मज़ा आ रहा है, तो मैं उनका चैनल बनवाता हूँ। पता है क्यों? मुझे लगता है कि मेरी ऑडियंस को भी देख के मज़ा आएगा जब मुझे देख के मज़ा आ रहा है। तो अगर मैं इतना इनसिक्योर हूँ ना, तो जितने चैनल्स मैं खुलवाता हूँ ना, तू गिनवा मेरे को तूने कितने चैनल खुलवाए हैं। मेरे को मज़ा आता है भाई, मेरे को लगता है कि हाँ इस बंदे का भी चैनल होना चाहिए, मैं उनको जाके बोलता हूँ, खुलवाता हूँ। मेरे को इनसिक्योरिटी नहीं है किसी से भी, प्रमोट भी करता हूँ, हेल्प भी करता हूँ, गाइड भी करता हूँ, सब करता हूँ। तो ये बेवकूफ़ वाली बात मत कर, ओके। और क्या है? और हाँ भाई एक चीज़ और, तू जो आज इतना भला बन रहा है ना यहाँ पे, तू लोगों को बॉडी शेम करता है, लोगों की शक्लों पे कमेंट करता है। तेरे अंदर ने काला गोरा ये बहुत चीज़ें हैं भाई जो नहीं होनी चाहिए, ये बॉडी शेमिंग वाली चीज़ें और सारी चीज़ें। और तू पता है ऐसी बातें यहाँ मत बोल जो तू प्रूव नहीं कर पाए। जैसे तू अपने एडिटर वाली बात बोल रहा है, कल तू कहता दो हज़ार सोलह तक की चैट्स हैं, तो एडिटर वाली वो चैट भी दिखा दे जहाँ एडिटर ने लिखा हुआ है। अब हाँ यार मैं तो कितना बेवकूफ़ हूँ, वो तो तू डिलीट भी कर सकता है मैसेज उसका वाला, और फिर दिखा भी सकता है।
अब तेरे से क्या प्रूफ मांगूँ मैं यार, कोई नहीं, तू खुश रह, खुश रह। लेकिन आज मेरे को अच्छा लगा, तेरे तेरे लहजे में बहुत फ़र्क था बात करने में ना, क्योंकि तू बदतमीजी करता है तो भाई मैं भी उसी टोन में बात कर रहा होता, लेकिन वो ठीक चीज़ नहीं है सोशल मीडिया के लिए। तू अपना ना आगे देख, लड़ाई आज है कल है ख़त्म हो जाएगी, याद रखियो, लेकिन तू ना आगे तक के लिए अपनी बहुत नेगेटिव इमेज बना रहा है। ये लोगों से चिढ़ना बंद कर सबसे पहले तो, किसी के व्यूज़ ज़्यादा आते हैं उससे चिढ़ना बंद कर। और ये जो ये जो अपने एलिगेशन तुम्हें लगाने की कोशिश कर रहे हो ना कि व्यू आने पे चिढ़ जाएंगे, अब एक गधे, जब तू मेरा दोस्त था, इसने भी एक बात बोली कि अगर किसी के ज़्यादा व्यूज़ आ जाते चिढ़ जाता था। भाई भगवान की कृपा से ना चैनल बहुत ठीक कर रहा है मेरा। और दूसरी बात ये कि <laughs> जिनके व्यूज़ आने से तू चिढ़ने की बातें कर रहा है ना, उस टाइम तू मेरी लाइफ में था नहीं, तू चला गया था, जिसके बाद सबके चैनल बने, ये बात याद रखियो। और मैं ना, मैं अपनी एंगेजमेंट वाले दिन, जिस दिन मेरे सॉरी रिसेप्शन वाले दिन, जिस दिन मेरी शादी का रिसेप्शन था ना, मैं अपने रिसेप्शन पे जाने से पहले इंस्टाग्राम पे लाइव था और लोगों को ये बोल रहा था कि जल्दी जाओ मेरे मम्मी के हंड्रेड के पूरे करो, और वो लोग ही बता देंगे, यही लोग थे जो आज यहाँ पे तू देख रहा है ना। मैं अगर अपनी मम्मी से चिढ़ता होता, किसी से चिढ़ता होता ना, ये तो खैर वर्ड ही बहुत गलत है जो तू एक परसेप्शन डालने की कोशिश कर रहा है ना दिमाग में, कोई अपनी मम्मी से कभी नहीं चिढ़ेगा। नाराज़गी हो सकती है, याद रखियो, घर वालों की मेरे से हो सकती है, मेरी उनसे हो सकती है। चिढ़ना, इनसिक्योर, जो तू वर्ड यूज़ करता है ना, तो इसलिए खुद को बेवकूफ़ साबित कर देता है यहाँ पे आके। और अगर कुछ ऐसा होता ना, मैं अपनी मम्मी के लिए वहाँ पे लाइव पे लोगों को बोल नहीं रहा होता, पाँच हज़ार सब्सक्राइब फॉलोअर्स कम थे इंस्टाग्राम पे उनका, और मैं कम से कम आधा घंटा लाइव रहा अपने रिसेप्शन वाले दिनों में, लोगों को बोल रहा हूँ जाओ और उनको फॉलो करो वहाँ जाके, क्योंकि मुझे रिसेप्शन पे दो केक कटवाने थे, एक नीतू के पाँच मिलियन का और एक मेरी मम्मी के हंड्रेड के का, जो कि कटा भी था, शायद देखा होगा, देखा तो तूने हो गई मेरे को पता है, लेकिन वो ऐसी चीज़ें नहीं हो जाती, याद रखियो। एक घर में होते हैं ना जब सब लोग, तो बेटा घर में लड़ाई भी होती है, घर में प्यार भी होता है, सब कुछ होता है। ये हमने शुरू से देखा, हर एक के घर में देखा है। ये बात अलग है कि आज मेरे घर की लड़ाई में तू कूद के वहाँ व्यूज़ बटोर रहा है और तू टोंटबाजी मार रहा है, यार याद रखियो चीज़ें ना कभी सेम नहीं होती। आज जो मेरे साथ है ना, वक्त बदलने में टाइम नहीं लगता, कल को तेरे साथ भी हो सकता है। मैं प्रे करूँगा कभी तेरे साथ ना हो, लेकिन हो किसी के भी साथ, अपने टाइम पे नहीं इतराना चाहिए। तू सोशल मीडिया पे बहुत इतराया था एक टाइम पे, आज तू सोशल मीडिया पे देख यार, देखा ना डाउनफॉल कैसा आया है। तो भाई हर जगह आता है, याद रखियो। और तू जो बचपन के दोस्त की बात कर रहा है ना, मेरे दोस्त हैं, मेरे भी बचपन के वही दोस्त हैं आज भी, वही गिने चुने, जिनके भी कुछ टाइम पहले मैंने स्टोरीज़ भी डाली थी, जो मेरे को आज भी मैसेज करते हैं। लेकिन पता है उन लोगों में ना कोई लालच नहीं है कि मुझे लखन कैमरे पे ले, मुझे ये सारी चीज़ें दिखा। अभी कुछ टाइम पहले लोगों ने देखा, अंकित भैया भी आए हुए थे यहाँ पे। ये मेरे बचपन के दोस्त हैं यार, जो आज भी मेरे सुख दुख में मेरे साथ रहते हैं। आज भी मेरे पास मैसेज आ रहे हैं, मेरी जब वो लोग को लगता है ना कि लखन शायद टेंशन में है, वो लोग मुझे रात रात में मैसेज करते हैं। मेरे ट्रू फ्रेंड्स हैं। क्या करूँ मैं, डेली उनको व्लॉग में दिखाऊँ तो तो तू मान जाएगा, वरना नहीं मानेगा। और तेरे को प्रूव करने के लिए मैं क्यों कुछ भी काम करूँ, मैं अपनी लाइफ तेरे हिसाब से जीऊँ कि तू एक वहाँ पे चेकलिस्ट बना के बैठा है कि तू परफेक्ट कौन है कैसे है, तू वो जज करेगा वहाँ, और मैं तेरे हिसाब से लाइफ जीऊँगा। ये कितनी बेवकूफ़ी वाली बात होगी, सोच कितनी बेवकूफ़ी वाली। तू तू कभी कोई यार प्लीज़ पैसे मत दो यहाँ पे, अगर दे रहे हो तो मैं आपको बता रहा हूँ सारे भंडारे में जाने वाले हैं पैसे, ओके। <laughs> तो भाई हाँ, मैं इसको बताना चाहता हूँ कि ये चीज़ें ना बहुत बहुत ख़राब बातें करता है तू, कि बचपन के दोस्त और सोशल मीडिया के, तो मेरे सोशल मीडिया भाई आज भी दोस्त हैं, तू देख ना, और कितने अच्छे अच्छे दोस्त हैं ये भी देख, वो मेरे लिए स्टोरीज़ भी डालता है अगर मैं टफ टाइम में होता हूँ, वो मेरे को अचीवमेंट होते हैं ना, वो खुश भी होते हैं, मैं उनके लिए कितना खुश होता हूँ। सब सब ना सबके रिलेशन ऐसे नहीं होते जैसे जैसे मेरे और तेरे हुए, आई समझ? और मेरे और तेरे होने के बाद मैंने कभी तेरे बारे में कुछ कमेंट नहीं मारा था कभी भी सोशल मीडिया पे। तो और, और कभी ना कभी नीतू से पूछियो जिस टाइम पे, खैर वो बात तो होगी नहीं तेरी, लेकिन मैं बताता हूँ, जिन लोगों का आज तू मजाक बना रहा था ना मेरे सोशल मीडिया फ्रेंड्स का, जिनके लिए कल तू उल्टी सीधी बातें उनके दिमाग में डालने की कोशिश कर रहा था, कभी उन लोगों से बात हो तो पूछियो कि मैंने तेरे बारे में उनको क्या बोला। तेरे को एक बार याद होगा कि सूरज यशी मेरे घर पे आए हुए थे और घर से जाने के बाद यशी ने शायद तेरे को फॉलो किया था, तेरे मेरे पे कॉल आया था कि भाई यशी ने मेरे को फॉलो करा है, क्योंकि तूने व्लॉग्स में देखा था वो मेरे घर थे, तूने बोला यशी ने मेरे को फॉलो करा है, तो मैंने कहा हाँ भाई फॉलो करा है, क्योंकि वो लोग तुम्हें नहीं जानते, लेकिन मैंने तेरे बारे में बहुत अच्छा ही की। तो ना मेरी ये आदत है, मैं बुराई नहीं करता पीठ पीछे, मैं बैठ के अच्छा ही कर रहा था तेरी वहाँ पे, मैं बता रहा था कि यार मेरे लिए एक बिल्कुल बड़े भाई की तरह, इसलिए शायद उसने तुरंत जाते यहाँ से फॉलो किया था तेरे को। ये फ़र्क होता है। और वो देख, वो लोग आज भी, आज भी यार मेरे हर हर बुरे अच्छे टाइम में साथ रहते हैं। और भी सोशल मीडिया फ्रेंड्स, अरमान भाई हों, पायल दीदी हों, ये जितने भी लोग हैं ना भाई, ये सब लोग मेरे साथ रहते हैं आज भी। मतलब सिर्फ दो तीन लोग छोड़ दे, जो कई बार ऐसा होता है हमारे हर किसी से बेस्ट फ्रेंड नहीं हो सकते ना, हम जानते बहुत लोग हैं लेकिन बेस्ट फ्रेंड बड़े कम होते हैं, लेकिन क्लोज फ्रेंड्स हैं भाई मेरे, मेरी फैमिली की तरह हैं यार ये लोग। और इनसे भी याद रखिए, जो बातें तेरे को बोली गई ना मेरे लिए, ये बातें उन लोगों को भी बोली गई, लेकिन उन्होंने कभी तेरे तरह रिएक्ट नहीं करा। मेरे घर में दिक्कत क्या है ना, मेरे घर में कुछ बात होती है सबसे पहले फ़ोन पहुंचते हैं आपके दोस्तों पे, आपके आसपास वाले लोगों पे, लेकिन यार हर किसी ने बड़ा मैच्योरली मेरे मेरे से मतलब मेरे को बताया कि हाँ हमारे पास फ़ोन आया, लेकिन बड़े अच्छे तरीके से बताया और समझाई गई चीज़ें, तेरी तरह रिएक्ट नहीं किए गए कभी। तो ये चीज़ें मत कर। और देख दूसरी बात भाई, मेरा सोने का टाइम हो जाता है, आई समझ? अब तू डेली अगर ये लाइव लाइव वाला गेम खेलना चाह रहा हो तो तू अपने आप ही खेलियो। मेरी तरफ से आ गया जो था, जिसको मैंने जो जवाब देने थे वो मैंने दे दिए। मेरी तेरे से ना कल कोई लड़ाई थी ना आज कोई लड़ाई, और ना मैं तेरे से कोई हेट करता। तू बेतुकी बातें करता है जिन पे मुझे हंसी आती है, फिर मेरे को गुस्सा भी आता है थोड़ा सा। और तू लोगों का अगर माइंड चेंज करने की कोशिश कर रहा है तो बहुत गलत कोशिश कर रहा है, याद रखियो। तू अच्छा बन जा, लोग तेरे को अच्छा कहने लगेंगे। तू जैसा कहलवाना चाहता है वैसा बन जा लोगों की नज़रों में। ये सब फुकराबाजी करके, सारी हरकतें करके कुछ नहीं जीत लेगा, याद रखियो। अच्छा मैसेज दे यहाँ पे, लोगों को ख़राब मत कर लोगों का दिमाग, ठीक है। और मेरे को मत बता कि घर पे जाके बात कर ले, यहाँ पे जाके बात कर ले, मेरे एफर्ट्स मैं ही जानता हूँ। वहाँ बैठ के जहाँ भी तू है, कमेंट मारना बहुत आसान होता है किसी पे, किसी को ज्ञान देना बहुत आसान होता है कि ऐसे कर ले वैसे कर ले, लेकिन तेरे को नहीं पता कि मैंने क्या करा है और मैं क्या कर रहा हूँ। इसीलिए अपनी फैमिली पे ज़्यादा ध्यान रखेगा बहुत अच्छा होगा, दूसरों को सलाह थोड़ी कम दे, और वो भी ऐसी वाली टॉन्ट वाली, आ रही है समझ?
और क्या बात बोली थी, कुक वाली बात तू कह रहा था, हाँ कुक वाली बात मेरे को याद आया। कहता है कि इसने जो कुक भेजा वो इसको ही नहीं जानता। अरे दिमाग से पैदल एक बात बता, मैंने क्या बोला कि जो मेरे यहाँ कुक था उसी ने कुक लगवाया इसका वाला। तो जो मेरे यहाँ कुक है उसने किसी को बोला, वो तेरे यहाँ जाके कुक लग गया, वो मेरे बारे में क्या बोल रहा है, इसका मेरे से क्या लेना देना, मैं तो उसको जानता ही, मैं तो मैं तो मिला भी तेरे घर जाके ना उससे, लेकिन लगवाया मेरे थ्रू था वो, लगवाया मेरे कुक ने किसी रेफरेंस के थ्रू था वहाँ पे, कि वो तेरे बारे में ऐसे कह रहा है वैसे कह रहा है। ये क्या बेतुकी बातें करता है तू? कौन मेरा दोस्त है क्या वो, या वो कभी आज तक मेरे घर आया है? पागलों वाली बातें करता है, पूरे टाइम पागलों वाली बातें करता है, पता नहीं क्या प्रूव करने की कोशिश कर रहा है। अंकित भाई भी यहाँ पे आ गए, सौ रुपये भेज रहे मेरे को। <laughs> थैंक यू भाई, थैंक यू यार। तुम्हें क्या बोलूँ यार, तुम्हें मिस कर रहा हूँ भाई, तुम्हारा मैसेज पढ़ा मैंने, थैंक यू सो मच. जैसा कि मैं भी दोस्तों आपको बता रहा था कि ये ये मेरे दोस्त हैं भाई जो मेरे शुरू से साथ हैं और हर सुख दुख में साथ रहते हैं। मैं कभी परेशान होता हूँ तो ये लोग हमेशा मैसेज करते हैं और कहता है कि अगर ऐसा कुछ होता कि ताऊ जी वाली बात के बाद नहीं होता तो मैं तेरे को वहाँ नहीं लेके जाता। लेके जाता मतलब क्या होता है? तू क्या स्पॉन्सर करके ले गया था ट्रिप मेरी? क्या मेरे टिकट्स तू करा के ले गया था क्या फ़्लाइट के? हाँ, लेके जाता क्या होता है? मैं खुद गया हूँ अपने पैसों से भाई, साथ में गया है तू, ये क्यों बोल रहा है कि लेके जाता? लेके तो माँ बाप जाते हैं बच्चों को, जिन मतलब जो छोटे बच्चे होते हैं उनको लेके जा रहे हैं उठा के, क्या मुझे पैम्पर करता हुआ गया था? पागलों वाली बातें करता है यहाँ पे। और कॉपी पेन लेके बैठो भाई, तेरी तुझ तुझ जैसी बेतुकी बातों के जवाब देने पड़ते हैं, इसलिए पॉइंट नोट करूँ क्योंकि कल को बोल देगा देखा हमने तो ये बात बोल दी, इसका जवाब नहीं दिया उसने, तो बेतुकी बातें मत किया कर, आ रही है समझ? और और भी कुछ, और भी कुछ, और भी कुछ देखता हूँ। अरे यार एक चीज़ तो वैसे साबित होगी भाई, वो ये कि जो जो तू और जो दूसरे लोग ये भ्रम फैला रहे थे ना यहाँ पे काफ़ी टाइम से कि हम तो अपनी बात करने वहाँ पे गए, तीन चार बार तुमने तुम आपस में प्लान तो बना लेते कम से कम ढंग से कि बोलना क्या है। कभी कोई कह रहा है स्नैपचैट, कभी कोई कह रहा है जान को खतरा है, कभी कोई कह रहा है हम कुछ और बात करना है, कभी कोई कह रहा है हम बहुत टाइम से टच में है। और आज एक नई बात है, आज कह रहा है कि उन्होंने मुझे नीतू की चैट दिखाई, कभी कह रहा है तेरे किसी अपने ने बोला कि वो दादा वाली बात है, ब्लड रिलेशन ने बोला, तो ब्लड ब्लड रिलेशन के तो मेरे चार पाँच ही लोग हैं, उनमें से कुछ ही लोग तेरे से मिले हैं दादा की डेथ के बाद, तो तू जिनके लिए कह रहा है ना वो चीज़ें ही ना सुन के बहुत अच्छी लगती है मेरे को। और फिर तू कहता है कि हमें हमारी इनके बारे में कोई बात नहीं हुई, हम तो अपने बारे में बात कर रहे थे, भाई एक तरफ तो रहे, क्या बातें करता है। अच्छा अभी भी कुछ लोग आ रहे हैं बारह लाख का सच बताओ गाइज, मैंने वीडियो के शुरू में ही एक रिकॉर्डिंग डाली है, आप लोग जाके देख लेना उसको, अभी वीडियो लाइव हो जाएगा, लाइव बंद होने के बाद मतलब जब वीडियो आ जाएगा उसको आप देख लेना। तो चिंटू ने जितने भी यहाँ पे चीज़ें बोल रहा था ना, बहुत आओ के ऑफिस आओ ऑफिस आओ, मतलब ये देखो ये मैं इसके हाथ की कठपुतली हूँ। कल का मुझे <clears throat> क्या बोल रहा है, कल उसे चंडीगढ़ ऑफिस आ जियो वरना तू झूठा है। मैं क्यों चंडीगढ़ ऑफिस भाई? अबे मुझे जो बात बोली थी मैं बोल चुका यहाँ पे, मतलब तू मुझे तू मेरे टाइम टेबल सेट करेगा, तू मेरे को बताया कल कहाँ आना है मुझे, या तो मुंबई है या चंडीगढ़। एक काम कर कल तू दुबई जा, कल तू दुबई जा वरना तू झूठा है, दुबई जाके रोड पे नाच वरना तू झूठा है। ये क्या बेतुकी बातें हैं, हैं पागलों वाली।
कि ये ऐसा, हाँ कौन कौन कह रहा है <clears throat> भैया सैंडी का कमेंट करवाया, ऐसा भी उसने बोला। हाँ भाई आप लोग एक बात बताओ, <clears throat> सैंडी का चैनल कब बना है? सैंडी का चैनल अभी बना है कुछ ही टाइम पहले, है ना। तो जब सैंडी का चैनल और इसकी, इसकी मेरी बात खत्म हुए कम से कम डेढ़ दो साल होने जा रहे हैं अब, तो ये टाइम मशीन में आया था क्या मेरे पास कि मैं इसको बोल रहा हूँ कि भाई टाइम मशीन में फ्यूचर में जाओ उस पर कमेंट करवा। और अगर दूसरी बात ये कह रहा है कि नहीं वो उस टाइम पे थी ही नहीं, और कमेंट मैं अपने चैनल पर करवाऊँगा तेरे से नेगेटिव, अगर अपने पे करवाऊँगा तो मेरे घर वालों तक कैसे पहुँचेंगे वो? मेरे चैनल पे क्या कमेंट आ रहा है मेरे घर वालों पे कैसे पहुँचेंगे, ये भी तो सोच एक बार। और अगर पहुँच भी गए, और अगर तुझे ये लगता है कि मेरे घर वालों पे कमेंटों का असर हो रहा है, तो आज मेरे घर वालों पे कम से कम हज़ार कमेंट हो रहे हैं, जो खैर वो हेल्ड फॉर रिव्यू में नहीं डालते, लेकिन पढ़ते तो होंगे ना। अगर उन पर असर ही हो रहा होता तो क्या आज मैं अलग होता क्या यहाँ पे? नहीं होता। तो सेंसलेस बातें क्यों करता है? और भी कोई गाइस बात जो आपके मन में हो मेरे को बता दो। यस यस मैं आपके कमेंट्स पढ़ रहा हूँ। चिंटू वाली तो सारी बातें हो, वैसे अब मुझे भी पेमेंट कर दो। अरे यार <laughs> भाई <clears throat> कैसी बातें कर रहे हो आप? चिंटू से लो आप पेमेंट जा जाके। <clears throat> अच्छा चिंटू को तो उल्टा दे रहे हो आप पेमेंट, हाँ लाइव में जा जाके मेरे से ले रहे हो? <laughs> गलत बात नहीं, यहाँ पे दे भी रहे हैं भाई बहुत सारे। मेरे ख्याल से तीन हज़ार रुपये तो लोग लाइव में दे चुके हैं, जिसकी कोई कोई ज़रूरत नहीं, सच्ची बता रहा हूँ मैं। थैंक यू सो मच, लेकिन जिन्होंने पैसे दिए आई रियली रिस्पेक्ट यू, और ये सारे भंडारे में लग जाएंगे। अच्छा मैंने आज की वीडियो आपने देखी होगी, जसलीन दीदी के लिए मैंने थोड़ा सा कॉल आउट किया था आप लोगों को, और बहुत सारे लोगों ने स्क्रीनशॉट भी मेरे को भेजे इंस्टाग्राम पर, जिन्होंने उनके लिए कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करा है। देखो आप पहली बात, अगर आप अगर आप सक्षम हो कंट्रीब्यूट करने में तो आप करिएगा, और अगर आप नहीं कर पा रहे हो, आप मेरी वीडियोस देख भी रहे हो ना, तो मैंने आपको पहले बताया, आप मेरी वीडियोस देख रहे हो उससे मेरी अर्निंग हो रही है। मैं जो भी कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ, मैं सिर्फ मुझे मेरे को कोई गड़ा हुआ सोना कहीं नहीं मिल गया, मैं भाई इसी सोशल मीडिया की कमाई से अर्निंग कर रहा हूँ और इसी से मैं पेमेंट कर रहा हूँ जहाँ भी कर रहा हूँ। तो आपकी वो वाली पेमेंट ऑलरेडी मेरे थ्रू पहुँच गई है, आपका कंट्रीब्यूशन पहुँच चुका है वहाँ भी, हम सबका, मतलब जितने भी हम लखनीत फैमिली हैं सबका पहुँच चुका है कंट्रीब्यूशन वहाँ पे। तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा। बाकी जो भी जो भी थोड़ा बहुत कुछ भी अमाउंट डाल रहे हैं, थैंक यू सो मच यार, thank you so much. Payment कर दो आज की भाई, आप लोग जितने मज़े लेते हो ना, जितने मज़े आप लोग लेते हो भाई सच्ची। और मैं तो ब्रॉडकास्ट चैनल पे एक्टिव नहीं हूँ, तो भाई मेरे को मैसेज करने लगता है कि आज क्या हुआ ब्रॉडकास्ट पे सूना सूना सा है। फिर मैं आता हूँ, फिर आप लोग मेरा मजाक बनवा देते हो यार। फिर आप ये लोग ऐसे ऐसे कमेंट करते हो, लोग मेरे को कहते हैं आप लोग वैसे बदनाम हो रहा हूँ भाई मैं, देख लो अपने भाई के साथ क्या करा रहे हो आप सब। और क्या चीज़, कीर्ति दी ने ये बोला वो, हाँ भाई हाँ कीर्ति दीदी वाली बात यार, वो बहुत सेंसिबल है, बहुत सेंसिबल। चल सोच, तू तो कल तक पता नहीं क्या क्या बोल रहा था, तू तो आज राइवल है ना। अगर वो तेरे से इतना रिस्पेक्टफुली बात करती है तो सोच वो घर में भी कैसे बात करती होगी। कीर्ति की जो एक, एक इमेज यहाँ पे बनाने की कोशिश हो रही है ना, वो ऐसी है नहीं। लोग तो जानते हैं, खैर भाई लोग जानते हैं, इतना प्यार दे रहे हैं, उसने तीन व्लॉग डाले, तीनों के तीनों ट्रेंड पे गए, लेकिन कीर्ति ऐसी ही है। कीर्ति बहुत रिस्पेक्टफुली बात करती है सबसे, और कीर्ति ना लड़वाने में बिलीव नहीं रखती, कीर्ति हमेशा सॉल्यूशन की बात करती है। और जिस तरह तू उसको रिस्पेक्ट कर रहा है भाई, मैं भी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ उसकी, बहुत ज़्यादा। और सच्ची बता रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें इसीलिए इसीलिए रुकी हुई हैं क्योंकि कीर्ति बीच में है।
और कीर्ति ही कल लाइव के बाद भी समझा रही थी कि तुम दोनों क्यों लड़ रहे हो, तुम्हारी कोई बात ही नहीं है। तो फिर मैंने उसको बोला मैं इससे लड़ ही नहीं रहा भाई, अपने आप आ रहा है टॉन्ट मारता हुआ अपने वीडियो में मेरे को, क्यों टॉन्ट मार रहा तू मेरे को भाई, क्यों? हाँ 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 भाई एक बात और, एक बात और, कल की लाइव में ये बात उठी, थैंक यू जिसने भी यहाँ कमेंट करा कि आपने भम्मू की रील डिलीट करी। गाइस एक ना मतलब मैं क्या बोलूँ, नीतू के सर पे हाथ रख के ना मैं खड़ा हो जाऊँगा, ओके। जो भी लोग ये बात कह रहे हैं ना कि मैंने रील डिलीट करी है या मेरा फ़ोन लेके चालाकी से रील डिलीट हुई है, आप आना, आप तो मेरे माँ बाप हो ना, आप आना मेरे सर पे से हाथ रख के कसम खा के बोल देना कि तूने डिलीट करी है वो रील, या नीतू ने डिलीट करी है, या किसी ने डिलीट करी है। गाइस पता है हुआ क्या था, हम लोग कहीं बाहर के ट्रिप से वापस आए तो पता चला सडनली मम्मी ने मेरे को बताया कि लकी मेरे दो व्लॉग डिलीट है, और दोनों व्लॉग कौन से डिलीट थे, सैंडी वाले व्लॉग डिलीट थे मम्मी के। मतलब इस तरीके से डिलीट करेंगे ताकि घर में और क्लैशेज हों। और वो जो व्लॉग डिलीट हुए ना, तो यूट्यूब पे बहुत अच्छी चीज़ है कि हम जो भी, मैंने आपको हमेशा समझाया कि हम जो भी ऑनलाइन करते हैं उसके फुटप्रिंट्स हमेशा रह जाते हैं। तो भाई हम यूट्यूब पे आप, आप जो भी खोल रहे हो, आप जो भी सर्च कर रहे हो, आप चाहे बेशक डिलीट भी कर दो सर्च हिस्ट्री, यूट्यूब चाहे तो किसी भी दिन वो प्रोवाइड करा सकता है। तो भाई क्या हुआ कि वहाँ से वीडियो डिलीट हो गए, तो हमने यूट्यूब को अप्रोच करा। यूट्यूब के कस्टमर केयर पे करीब आधा पौना घंटा बात करने के बाद उसने पूरा टाइम निकाल के दे दिया कि देखो इस टाइम पे ये वीडियो डिलीट हुई है और इस सिस्टम से वीडियो डिलीट हुई है, और ये भी पता चल गया कि वीडियो लैपटॉप से डिलीट हुई थी ना कि फ़ोन से। सबसे पहली चीज़। दूसरी चीज़ भाई, फिर हमने क्या करा, आ, मैं मम्मी के रूम में बैठा हुआ था, मैंने सीसीटीवी चेक करे, मैं और, और मम्मी भी वहीं बैठी हुई थी, हम दोनों मम्मी के फ़ोन में सीसीटीवी की रिकॉर्डिंग चेक कर रहे हैं और देख के पता चला कि मम्मी की टीम का एक सदस्य बहुत अनफॉर्चुनेट है कि वो बिल्कुल लाइव में हमें सीसीटीवी में दिख रहा है, क्योंकि जो टाइम हमें यूट्यूब ने लिख के दिया ना कि इस टाइम पे डिलीट हुआ है, उस टाइम वही उसी के हाथ में लैपटॉप है और वही बैठ के कुछ ना कुछ कर रहा है। हम एग्जैक्टली नहीं कह सकते कि वो डिलीट कर रहा है, लेकिन भाई जब लैपटॉप से डिलीट हुआ और अकाउंट उसी लैपटॉप में खुल रहा है और उस टाइम लैपटॉप उसके हाथ में, तो बहुत ऑब्वियस सी बात है कि किसने डिलीट करा। अच्छा मम्मी को भी बात पता चली, मम्मी ने बोला कि कोई बात नहीं, पर इससे जाके पूछते हैं हम किसने डिलीट करा है या नहीं। मैं भी गया, मम्मी भी गई, हमने गोलू से भी पूछा था, क्योंकि पहले भाई सब सबसे पहले सच्ची बताऊँ मेरे को लगा कि कहीं गोलू ने तो डिलीट नहीं कर दिया, क्योंकि गोलू कुछ ना कुछ मम्मी के मम्मी के यूट्यूब गोलू चलाता था पहले, और गोलू को उस टाइम यूट्यूब का आइडिया कुछ था नहीं, मुझे लगा कहीं कुछ अपलोड करने के चक्कर में मुझसे डिलीट हो गया हो। तो भाई गोलू ने बिल्कुल साफ साफ बताया, सच्ची बात उसमें लैंग्वेज में बताया, और मेरे को यकीन भी था, मम्मी को भी यकीन था गोलू ने नहीं करा। फिर हम गए भाई मम्मी के टीम मेम्बर के पास, और जाके उसकी ऐसी हालत ख़राब हो गई ये चीज़ देखते ही कि मेरे पास क्यों आए हैं। उसकी आंखों में डर भी देखा और मम्मी भी समझ गई कि हाँ इसने करा है, क्योंकि हमने सीसीटीवी तो ऑलरेडी देख ली, हमने आज तक सीसीटीवी वाली बात उसको नहीं बताई थी। अच्छा फिर हम लोग रूम में आ गए, मम्मी ने बोला कि हाँ इसी ने करा है, अब बेटा तू कोई मेरे लिए दूसरा एडिटर ढूंढ दे, इसको ज़्यादा दिन नहीं रख सकते हम। लेकिन आज आप देखो कि कितने अपॉर्चुनिस्ट लोग हैं, इसकी विवेक की गलती तो मैं बाद में बोलूँगा, लेकिन यार मेरे खुद के घर वाले ये बात मैंने कमेंट में पढ़ा, वहाँ पर लिखा हुआ था, बहुत बहुत गंदा माइंड गेम है, याद रखना आप। आप अगर लोगों को भ्रमित करने के लिए कर रहे हो ना, आप, आप किस दिन आके ना मेरे सर पे हाथ रख के कसम खाना ये वाली बात है, याद रखना आप, जो आप मेरे लिए गलत परसेप्शन यहाँ पे लगाने की कोशिश कर रहे हो। और दूसरी बात पता है मम्मी के, फिर हम, फिर हमें पता चला कि मम्मी के इंस्टा पर एक मम्मी की और नीतू की हमारी शादी के टाइम की रील थी जो बहुत मेरे ख्याल से 25-30 मिलियन गई हुई थी, वो पिन रहती थी हमेशा। तो जस्ट बिकॉज वो, वो जो टीम मेंबर है उसने पहले तो वो वहाँ से हटाई पिन पे से और वो वीडियो भी डिलीट कर दी। वो वाली वीडियो भी, वो वाली वीडियो नीतू के साथ कोलैब में थी। आप एक बात सोचो, जो वीडियो कोलैब में है उसके फॉलोअर्स तो नीतू के अकाउंट पे भी आ रहे हैं ना, तो क्या हम लोग अपनी ही वीडियो डिलीट करेंगे? भाई दुनिया जानती है, इनको तो खैर पता है, मेरे घर वालों को पता है, आज ये कुछ भी कर ले, लेकिन मेरे पापा को कहा जाता है गंगा जल हाथ में लेके खड़े हो जाते हैं और कसम खाते हैं। आज अगर आप लाइव भी देख रहे हो ना पापा, तो आप मम्मी की नज़रों में नज़रें डाल के उनसे पूछ के देखो अभी कि क्या तुझे पता है ये सारी बातें कि लक्की सच बोल रहा है क्या, क्या सच में टीम मेंबर ने डिलीट की है? और अगर उसने की है तो उसको कल निकाल दो आप। आप एक स्ट्रॉन्ग एक्शन मेरे को लेके दिखाओ, उसको कल काम से निकाल दो। अगर मम्मी आपसे ये बोल दे कि हाँ उसने डिलीट करी है तो, वरना दोबारा पैसे एलिगेशन मत लगाना मेरे ऊपर। ओके, और कोई बात गाइस जो रह गई हो प्लीज़ आओ, मैं जवाब दूंगा। Kirti OP guys, yes. Okay guys, तो मुझे लगा है कुछ लोग अभी बाद में आए जो पुरानी पुरानी बात जो मैंने जवाब दे दी उनके जवाब मांगे। तो गाइस आप लोग दोबारा से लाइव देख लेना। बाय बाय, कल मिलते हैं। आ, कल का सुबह का व्लॉग मिस मत करना, आज का व्लॉग अच्छा आने वाला है। Okay so bye, I love you all. और दूसरी चीज़, मेरे नाम पे व्यूज़ लेने बंद करो, अपना कुछ अच्छा कंटेंट में कितने दिन मेरे नाम पे व्यूज़ ले लोगे, कितने दिन मेरे से कंट्रोवर्सी कर लोगे? क्योंकि मैं अब समझ चुका हूँ ये चीज़ कि भाई ये सब क्यों हो रहा है, ये सब व्यूज़ के लिए हो रहा है। और अब भाई ये मेरी ऑडियंस बड़ी मेहनत से कमाई हुई है, अब नहीं देने वाला मैं। So bye bye, take care, भगवान तुम्हें सद्बुद्धि दे।